हेलो बच्चों, a very warm good morning to all of you. तो बच्चों, मैं अभिषेक गोयल फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Doubtnut live पे। और आज हमारा lecture नंबर 16 है ELECTROMAGNETIC INDUCTION का। और आज का lecture काफी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, आप जितने भी बच्चे बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं इस साल और जितने भी बच्चे जेई या नीट में अपीयर हो रहे हैं, क्योंकि बच्चों आज के lecture में मैं आपको बताऊंगा कि इंडक्टर क्या होता है, इंडक्टर का सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन कैसे हम डिफाइन करते हैं और इंडक्टर के अंदर कौन सी एनर्जी स्टोर होती है। जैसे कैपेसिटर के अंदर कोई एनर्जी स्टोर होती थी, वैसे ही इंडक्टर के अंदर भी एक एनर्जी स्टोर होती है। तो उस एनर्जी का क्या फॉर्मूला है और उस फॉर्मूले तक हमें कैसे पहुंचना है, उसकी डेरिवेशन मोस्टली बोर्ड में पूछी जाती है, तो वो डेरिवेशन आपको ढंग से पढ़नी है बच्चों आज, ठीक है। तो सबसे पहले आज की क्लास में मैं आपको थोड़ा सा पहले कंसेप्ट ऑफ इंडक्टर बताऊंगा, फिर Magnetic Energy in Inductors, फिर Inductors का सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन और फिर introduction to RL circuits. RL circuits काफी इंपॉर्टेंट सर्किट्स हैं कॉम्पिटिटिव के लिए भी, बोर्ड के लिए भी। तो बच्चों आज की क्लास में आपको काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलने वाली है जो आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट और काफी सिंपल वर्ड्स में मैं आपको बताने जा रहा हूं आज कि कैसे हमें मैग्नेटिक एनर्जी निकालनी है, इंडक्टर का सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन समझना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक बार आपको थोड़ा सा रिकैप देता हूं, जितने बच्चे नए हैं इस वीडियो में। कंसेप्ट ऑफ इंडक्टर बता देता हूं बच्चों। तो इंडक्टर मैं बहुत ज्यादा बता चुका हूं, अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस देखोगे उसमें इंडक्टर काफी बताया मैंने, ठीक है। तो इंडक्टर बेसिकली एक इस तरह का सर्किट एलिमेंट होता है जिसमें बहुत सारी कॉइल्स होती हैं। आप इसको एक सोलिनॉइड की तरह भी विजुअलाइज कर सकते हो कि ये एक सोलिनॉइड है जिसमें बहुत सारी कॉइल्स हैं और इसके अंदर कुछ करंट फ्लो कर रहा होगा। इसका जो मेन काम होता है सर्किट में वो होता है कि करंट को एकदम से ग्रो नहीं होने देना और करंट को एकदम से खत्म नहीं होने देना, ठीक है। अब जैसे आप किसी सर्किट में किसी बड़े एलिमेंट को एकदम से स्विच ऑन करके चला दोगे तो उस सर्किट में एकदम से बड़ा करंट फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। इंडक्टर का यह काम है कि वो बड़ा करंट एकदम से ना सर्किट में आ जाए, क्योंकि सर्किट में फिर स्पार्किंग हो सकती है एकदम से। तो वो स्पार्किंग अवॉइड करने के लिए हम इंडक्टर को इंट्रोड्यूस करते हैं अपने सर्किट में। ये इंडक्टर एक बैक ईएमएफ जनरेट करता है बच्चों। क्या जनरेट करता है? बैक ईएमएफ, ठीक है। ये इंडक्टर है, इसकी इंडक्टेंस एल है और ये जो बैक ईएमएफ जनरेट करता है वो कितनी होती है? वो होती है L D I by D T. L inductance होती है, D I by D T होता है rate of change of current. तो अगर आप लोग कुछ करंट को फ्लो करवा रहे हो और वो करंट बच्चे इंक्रीज कर रहे हैं टाइम के साथ, तो बैक ईएमएफ इतना इंड्यूस होगा और इसका डायरेक्शन इस करंट के ऑपोजिट होगा। लेकिन अगर सेम सर्किट में मान लो अगर आप सेम सर्किट में जो करंट है, है ना, जो करंट है, मान लो अगर वो टाइम के साथ बच्चों डिक्रीज हो रहा है, अगर करंट टाइम के साथ डिक्रीज हो रहा है तो देखो ये अपना इंडक्टर अपने आप को सेल्फ एडजस्ट करेगा। सेल्फ एडजस्ट का मतलब है ये अपनी ओरिएंटेशन को ही चेंज कर लेगा। अब जो इसकी ओरिएंटेशन होगी देखो इससे उल्टी हो जाएगी और अब ये करंट के डीके को सपोर्ट करेगा। देखो ये क्या चाहता है, अगर करंट बढ़ रहा है तो ये उसको कम करेगा। कम करने के लिए इसने अपना ऐसे ओरिएंटेशन कर लिया, मतलब बड़ा टर्मिनल पहले आ गया, छोटा टर्मिनल बाद में आ गया, ताकि इसका ये करंट जो इसके अंदर एंटर हो रहा है वो कम हो सके, एकदम से बढ़ ना सके। दूसरे में करंट कम हो रहा था तो इसने अपने बड़े टर्मिनल को राइट साइड लगाया, छोटे टर्मिनल को लेफ्ट साइड लगाया, ताकि ये वाली बैटरी एक इक्विवेलेंट बैटरी बनी है ये इंडक्टर, ताकि ये वाली बैटरी बच्चे करंट को सपोर्ट कर पाए। करंट क्योंकि कम हो रहा था तो वो करंट को और बढ़ा पाए। तो ये क्या करेगा, अगर करंट एकदम से बढ़ना, बढ़ने की सोचेगा तो उसको कम करेगा, अगर करंट एकदम से कम होने की सोचेगा तो उसको बढ़ाएगा। और इसका जो मैग्नीट्यूड होगा बैक ईएमएफ का, बैक ईएमएफ का जो मैग्नीट्यूड होगा वो हमेशा होगा L D I by D T. ये बच्चों बैक ईएमएफ का मैग्नीट्यूड है, बैक ईएमएफ का मैग्नीट्यूड है L D I by D T, ठीक है। ये इसका मैग्नीट्यूड है, ये आपको याद रखना है। यहां पे एल क्या है, यहां पे एल है बच्चे सेल्फ इंडक्टेंस। क्या है ये? Self inductance. और इसको हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, जो भी बच्चों इंडक्टर होगा उसके थ्रू जो भी फ्लक्स होगी उस फ्लक्स को आप करंट से डिवाइड कर दो तो आपको सेल्फ इंडक्टेंस मिल जाएगी। ये हर, हर इंडक्टर की अलग-अलग होगी, सोलिनॉइड की अलग होगी, टोरॉइड की अलग होगी, किसी एक और सेट ऑफ कॉइल्स की अलग होगी, मतलब हर एक के लिए ये डिपेंड करता है उसके शेप, साइज और मीडियम पे। तो ये चीज, ये फैक्टर हर एक के लिए अलग होगा, ठीक है। तो ये कंसेप्ट ऑफ इंडक्टर है। अब मैं आपको बताता हूं एनर्जी, ये काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों बोर्ड के लिए आपकी, और बोर्ड एग्जाम में पक्का इसमें से पूछा जाता है कि मैग्नेटिक एनर्जी बताओ इंडक्टर के अंदर कितनी स्टोर होती है और क्यों स्टोर होती है। तो आपको ये 3 मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है या 5 मार्क्स में भी आ सकता है। तो उसमें आपको करना क्या होगा, पहले थ्योरी लिखनी पड़ेगी, फिर उसके बाद उस थ्योरी से उसकी डेरिवेशन करनी पड़ेगी, मतलब जो मैग्नेटिक एनर्जी इंडक्टर के अंदर स्टोर हो रही है वो फॉर्मूला वाइज कैसी है, तो उसका फॉर्मूला आपको विजुलाइज मैं आज आपको करवाऊंगा, ध्यान देना। और इसको मैं कंपेयर करूंगा बच्चों, आपने कैपेसिटर में जैसे डिराइव किया था वैसे ही कुछ मैं यहां पे भी डिराइव करवाऊंगा और इसको कैपेसिटर से लिंक करके भी बताऊंगा, ठीक है। तो एनर्जी स्टोर्ड Energy stored inside an inductor और कंसेप्ट ऑफ, सबसे पहले बच्चों आपका फोकस मैं इस वर्ड पे लेकर आना चाहता हूं, इसको मैग्नेटिक एनर्जी बोलते हैं। तो अगर कोई इंडक्टर है, जैसे ये इंडक्टर है, अगर इसके अंदर करंट फ्लो कर रहा है, है ना, तो इस इंडक्टर के अंदर बच्चों एक एनर्जी स्टोर हो जाएगी, वो एनर्जी हम बोलते हैं मैग्नेटिक एनर्जी। और ये जो एनर्जी स्टोर होगी इस इंडक्टर के अंदर, उसकी डेरिवेशन आज हम करेंगे। तो सबसे पहले एक थ्योरी वाला पॉइंट देख लेते हैं, क्या क्यों एनर्जी स्टोर होती है। देखो क्या कह रहा है, an inductor in a circuit serves to oppose any change, serves to serves to oppose any change in the current through it. Now work, work must be done by the external source. Work must be done by the external source such as battery in order to establish a current in the inductor. देखो अब इंडक्टर के अंदर जैसे जैसे करंट बिल्डअप कर रहा है तो इंडक्टर उसको पीछे की तरफ धक्का मार रहा है करंट को। आप इसको ऐसे विजुअलाइज करो, आप आप एक्सटर्नल सोर्स हो तो आप इंडक्टर में करंट घुसाने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन इंडक्टर आपको धक्का मार रहा है, जो आप करंट घुसा रहे हो उसको धक्का मार रहा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपको कुछ एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ेगा करंट को अंदर और घुसाने के लिए, इंडक्टर का सामना करने के लिए, या इंडक्टर के द्वारा लगाई गई फोर्सेस को अपोज करने के लिए। तो इस प्रोसेस में जो मैं एक्सटर्नल वर्क करूंगा, मैं उस करंट को अंदर घुसाने के लिए जो मैं खुद वर्क करूंगा उसको मैं क्या बोलूंगा, एक्सटर्नल वर्क, जो कि एक्चुअल में कौन करता है, बैटरी करता है। तो ये जो वर्क किया जाएगा एक्सटर्नल सोर्स के द्वारा, चाहे वो मैं हूं या बैटरी है, कोई भी है, ये जो भी वर्क किया जाएगा एक्सटर्नल सोर्स के द्वारा, वो वर्क इंडक्टर की एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो एनर्जी जब स्टोर होती है तो वो कुछ वर्क का पार्ट ही होती है स्टोर। कैपेसिटर में भी ऐसी था बच्चे, बैटरी कुछ वर्क करता है, उस बैटरी का वर्क आधा, एग्जैक्टली कैपेसिटर के केस में आधा वर्क कैपेसिटर के अंदर स्टोर हो जाता है और आधा वर्क हीट में डिसिपेट हो जाता है। तो यहां पे जो बैटरी वर्क करेगा वो सारा का सारा वर्क इसके अंदर स्टोर हो जाएगा। किसके अंदर? इंडक्टर के अंदर स्टोर हो जाएगा। ठीक है, तो this is the basically work, ये वर्क ही है, जो एनर्जी आ रही है ना, ये कहां से आ रही है, इसका बेसिक समझो, वर्क से आ रही है। कोई एक्सटर्नल सोर्स वर्क कर रहा है तो इंडक्टर के अंदर एनर्जी आ गई। Now from the work energy theorem, बच्चों ये वर्क एनर्जी थ्योरम कहां पढ़ी थी आपने?
कौन सी क्लास में पढ़ी थी work energy theorem? Class 11th में पढ़ी थी ना आपने वर्क एनर्जी थ्योरम। देखो क्या कह रहा है, from the work energy theorem we conclude that energy can be stored in the inductor. Work energy theorem ये कहती है कि अगर आप कोई वर्क करते हो तो वो एनर्जी में स्टोर हो जाता है, है ना। Either it could be potential energy और it could be kinetic energy जब बॉडीज मूव कर रही थी। लेकिन यहां पे क्या होगी एनर्जी, इस एनर्जी को बोलेंगे बच्चों magnetic energy. So the amount of work done by us is stored in the form of magnetic energy. ठीक है, the role played by an inductor in the magnetic case is analogous to the capacitor. तो इस पे भी ध्यान आपका लेकर आना चाहूंगा। इंडक्टर का जो रोल है वो एनालोगस है कैसे, किससे, कैपेसिटर से, इन द इलेक्ट्रिक केस, है ना। तो ये कह रहा है कि जो रोल कैपेसिटर का इलेक्ट्रिक केस के लिए था वही रोल इंडक्टर का मैग्नेटिक केस के लिए है। ठीक है, तो मैं एक पॉइंट आपको यहां पे लिखना भी चाहूंगा। एक कोई भी कैपेसिटर जब होता है बच्चों, है ना, मैं कैपेसिटर बनाता हूं। कैपेसिटर याद है ना, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में एक प्लेट पे होते हैं पॉजिटिव चार्ज, बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज, और दूसरी प्लेट पे होते हैं क्या, नेगेटिव चार्ज। याद करो बच्चों, इन पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस के बीच में एक इलेक्ट्रिक फील्ड एस्टेब्लिश हो जाती थी, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या छुपा होता था, इस इलेक्ट्रिक फील्ड में छुपा होता था इलेक्ट्रिक एनर्जी। क्या छुपा होता था, इलेक्ट्रिक एनर्जी। सिमिलरली बच्चों, एक इंडक्टर, एक इंडक्टर में जब आप करंट पास करवा रहे हो तो उस इंडक्टर के अंदर क्या इंस्टेब्लिश हो जाएगी, उस इंडक्टर के अंदर इंस्टेब्लिश हो जाएगी मैग्नेटिक फील्ड। क्या चीज, मैग्नेटिक फील्ड। और अब इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एनर्जी स्टोर हो जाएगी। तो यहां पे मैग्नेटिक फील्ड में स्टोर हो रही है, यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड में स्टोर हो रही है। तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड एनर्जी, उसको बोलेंगे बच्चों मैग्नेटिक फील्ड एनर्जी। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस में, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में। ठीक है, पहले मैं आपको इसका थोड़ा एक आइडिया देता हूं। यहां पे जो एनर्जी स्टोर होती थी, है ना, वो कैसे होती थी बच्चों। यहां पे एक हम बैटरी लगाते थे और वो बैटरी क्या करता है, वो बैटरी कुछ वर्क करता था और उस वर्क में से कुछ पार्ट ऑफ एनर्जी यहां स्टोर हो जाता था। सिमिलरली यहां पे भी हम एक जब बैटरी से इसको कनेक्ट करेंगे तो ये बैटरी जब करंट एस्टेब्लिश करने की कोशिश करेगा तो उस प्रोसेस में ये बैटरी कुछ वर्क करेगा और वो वर्क स्टोर हो जाएगा उसकी मैग्नेटिक फील्ड पे। ठीक है, सो दोनों में which are the external sources, these two are, ये दोनों है बच्चों एक्सटर्नल सोर्स जो यहां पे काम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? काम। देखो एनर्जी जब भी स्टोर होती है ना तो वो किसी ना किसी के काम करने से ही होती है, वो किसी ना किसी के काम करने से ही एनर्जी स्टोर होती है। ठीक है, तो अगर आपसे भी पूछे कि कौन काम कर रहा है, एनर्जी तो स्टोर हो रही है, तुम बता रहे हो एनर्जी इसमें भी स्टोर हो रही है, इसमें भी स्टोर हो रही है, लेकिन एनर्जी स्टोर करवाने के लिए काम कौन कर रहा है, तो आपका एक सिंपल सा जवाब होगा कि बैटरी काम कर रही है जी, क्योंकि बैटरी यहां पे एक्सटर्नल सोर्स है। ठीक है, तो दोनों केसेस में बैटरी काम करती है, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड में एनर्जी है, उसमें मैग्नेटिक फील्ड में एनर्जी है। ठीक है बच्चों, अब मैं आपको डिराइव करवाता हूं derivation for magnetic energy inside the inductor. ये डेरिवेशन बोर्ड्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज इसको ध्यान से पढ़ना बच्चों। ये क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस होते हैं बोर्ड्स में, तो प्लीज इस पे फोकस करो कैसे मैं डिराइव कर रहा हूं। ठीक है, तो देखो सबसे पहले कोई भी इंडक्टर के अंदर जब करंट एस्टेब्लिश हो रहा होता है तो वो इंडक्टर किस तरीके से बिहेव करता है उसका मैं एक इक्विवेलेंट डायग्राम आपको बना के समझाता हूं। ये जो ईएमएफ मैं बनाता हूं इसको मैं अलग ही कलर से बनाता हूं क्योंकि ये ईएमएफ और अपनी बैटरी वाली ईएमएफ डिफरेंट है। यहां पे एक ईएमएफ इंड्यूस होगा, ठीक है, और नीचे तो एक बैटरी लगी हुई है। तो when the current is establishing in the inductor, एक बैक ईएमएफ आ गया। बैक ईएमएफ कितना होता था भाई, L D I by D T, और ये है बच्चों वी, ये वी वोल्ट की बैटरी है, ये एल इंडक्टेंस है, इसकी सेल्फ इंडक्टेंस है, L D I by D T self induct, back EMF induce हो गया इस इंडक्टर के अंदर। ठीक है, ये मैंने अभी बताया था आपको L D I by D T. अब ये मैंने साइन इसके ऐसे क्यों बनाया है, मतलब बैटरी इधर इधर से क्यों बनाई है, क्योंकि करंट इंक्रीज हो रहा होगा। ठीक है, तो बैक ईएमएफ कुछ इस तरीके से जनरेट होगा। अब बच्चों आप सपोज करो अगर करंट इसमें कुछ आई फ्लो कर रहा था तो इसमें बैक ईएमएफ जनरेट हो चुका है, ये करंट अभी पुश करने की कोशिश कर रही है बैटरी और उसके अंदर। तो अब बैटरी को करना क्या है, अब बैटरी को इस करंट को इसके पोटेंशियल डिफरेंस से पास करवाना है। कौन सा potential difference, L D I by D T के पोटेंशियल डिफरेंस से करंट को पास करवाना है। तो बच्चों वर्क डन बाय बैटरी क्या होता है, वर्क डन बाय बैटरी का सिंपल फॉर्मूला है वो है V इंटू आई। क्या है? V इंटू आई। अब V जो है इन दोनों एंड्स के अक्रॉस और इन दोनों एंड्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होगा। ये V किसके बराबर है? L D I by D T। तो बैटरी जो करंट पुश करवाना चाहती है वो कित, कितने पोटेंशियल डिफरेंस में से पुश करवाना चाहती है? L D I by D T से पुश करवाना चाहती है। तो आप सिंपली V को लिख दीजिए L D I by D T, है ना। ये वर्क डन बाय टाइम होगा, तो यहां पे टाइम लिख देता हूं मैं D W by D T। ये पावर का फॉर्मूला होता है ना, वी आई। पावर क्या होता है? वर्क बाय टाइम। तो D W by D T V I, तो L D I by D T किसके बराबर हो गया? D W by D T। तो मैं लिख देता हूं, तो D W by D T किसके बराबर हो गया जी? L D I by D T into I. ठीक है बच्चों, डी टी से डी टी कैंसिल हो गया, इधर था D W by D T, इधर था L D I by D T into I, तो डी टी से डी टी कैंसिल हो गया। तो अब आपके पास क्या आया? D W is equals to L D I into I, ये आया बच्चों। अब टोटल निकालने के लिए क्या करेंगे? टोटल वर्क निकालने के लिए क्या करेंगे? इंटीग्रेट करेंगे। तो हम दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर देते हैं, ठीक है। तो जब इंटीग्रेट करेंगे तो यहां से आएगा बच्चों, ये आएगा total work done, left side पे टोटल वर्क डन आ जाएगा, एल कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा, डी आई इंटू आई का क्या इंटीग्रेशन होगा? आई स्क्वायर बाय टू, क्योंकि करंट जो है वो जीरो से स्टार्ट होके आई तक इंस्टेब्लिश होगा। तो एक बहुत ही सुंदर सा फॉर्मूला आपके पास आ गया, half L I square, half L I square, ठीक है। और पता नहीं ये इत्तेफाक है या क्या है, जितने भी एनर्जी के फॉर्मूले होते हैं वो कुछ इस, इस फॉर्मेट की होते हैं। अगर आपने बचपन में जो सबसे पहले एनर्जी पढ़ी थी वो काइनेटिक एनर्जी पढ़ी थी, आपको याद होगी काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या पढ़ाया गया था आपको? हाफ एम वी स्क्वायर। तो उसका फॉर्मेट भी कुछ ऐसा ही था। कैपेसिटर के अंदर जो एनर्जी स्टोर होती है उसका फॉर्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर, तो उसका भी फॉर्मेट कुछ ऐसा ही है। तो फॉर्मेट इन सारी एनर्जीज के पता नहीं क्यों एक जैसे ही से ही आते हैं। और यहां पे मैंने कोई काइनेटिक एनर्जी या कैपेसिटर की एनर्जी है ना, या किसी और की एनर्जी का फंडा यूज नहीं किया, मैंने तो सिंपल अपना कंसेप्ट फॉलो किया है। और देखो आंसर जो मेरा है वो पिछले वाले फॉर्मेट्स के जैसा आ गया, हाफ एल आई स्क्वायर के फॉर्मेट में आ गया। तो बच्चों ये याद रखना काफी मतलब इजी है, ठीक है। जैसे आ, आप कैपेसिटर के लिए क्या लिखते थे? कैपेसिटर के लिए लिखते थे हाफ सी वी स्क्वायर, है ना। इंडक्टर के लिए क्या लिखोगे?
Inductor के लिए क्या लिखोगे? सी की जगह आ जाएगा एल और वी की जगह आ जाएगा क्या? आई। ठीक है, तो आप इससे भी याद रख सकते हो। कैपेसिटर और इंडक्टर की एनर्जीज आपको याद होनी चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट हैं ये दोनों एनर्जीज। ठीक है, तो डेरिवेशन एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं बच्चों। पावर होता है V इंटू आई और पावर होता है D W by D T. V का वैल्यू मैंने पुट किया L D I by D T, तो L D I by D T into I, और उधर क्या था D W by D T, तो ये डी टी से डी टी कैंसिल हो गया, उधर क्या बचा डी डब्ल्यू, इधर क्या आया L D I into I. तो यहां पे L D I into I को इंटीग्रेट कर दिया जीरो से आई तक और वर्क डन को इंटीग्रेट कर दिया, तो मेरे पास टोटल वर्क डन क्या आ गया, एल बाहर आ गया। I D I का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, जैसे एक्स डी एक्स का होता है एक्स स्क्वायर बाई टू, वैसे ही I D I का होता है आई स्क्वायर बाई टू। तो यहां से आंसर आ जाएगा half L I square. This is the work done by the battery and the work done by the battery is what, the energy stored in the inductor. तो वर्क डन जो बैटरी कर रहा है वो किसमें स्टोर हो रहा है, वो इंडक्टर की एनर्जी में स्टोर हो रहा है। और उस एनर्जी का हमने क्या नाम रखा है, उस एनर्जी का हमने नाम रखा है बच्चों मैग्नेटिक एनर्जी। ठीक है, क्या नाम रखा है, मैग्नेटिक एनर्जी। चलो अब एक आपको ना मैं इसकी प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहा हूं, एक एग्जांपल दे रहा हूं। देखो अगर बच्चों आपका क्वेश्चन, मान लो आपका क्वेश्चन है पांच मार्क्स में आ गया, तो आपको इस प्रैक्टिकल एग्जांपल की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि आपको एक एग्जांपल से बताना पड़ेगा कि सोलिनॉइड के अंदर ये मैग्नेटिक एनर्जी कितनी होती है। ठीक है, तो energy stored in a solenoid मैं आपको डिराइव करके बताता हूं कैसे डिराइव करेंगे। फॉर्मूला मैं कौन सा यूज करूंगा, ये वाला, ये वाला फॉर्मूला। ठीक है, तो पहले एक सोलिनॉइड बना लेते हैं। ये सोलिनॉइड हो गया, यहां पे सोलिनॉइड का लेंथ है बच्चे L, total number of turns है कैपिटल एन, और बच्चे ये जो रेडियस है ये रेडियस है स्मॉल are. मतलब जो सर्कल होगा, इधर से जब देखूंगा सोलिनॉइड को तो सर्कल दिखेगा ना, वो सर्कल का रेडियस है स्मॉल आर. ठीक है, तो इस सोलिनॉइड का इंडक्टेंस या सेल्फ इंडक्टेंस आता है mu naught N square by L into pi R square. ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद होना चाहिए। ये सोलिनॉइड की इंडक्टेंस होती है बच्चों। ठीक है, इसको मैं एल को ना थोड़ा अलग सिंबल दे रहा हूं ताकि तुम लोग ना इस एल को और इस एल को कंफ्यूज मत कर दो, क्योंकि ये होती है कंफ्यूजन। हम इधर भी कैपिटल एल लिखते हैं और लेंथ को भी कैपिटल एल से लिखते हैं, तो कई बच्चे तो क्या करते हैं एल को उधर लेके जाके मल्टीप्लाई कर देते हैं, एल स्क्वायर कर देते हैं, फिर यहाँ पे रूट ले लेते हैं। तो ये गलती नहीं करनी। ठीक है, यहाँ पे एल जो है वो लेंथ ऑफ सोलिनॉइड है, और ये जो लेंथ का सिंबल है, एल का सिंबल है, कैपिटल एल का सिंबल है, वो किसका सिंबल है, सेल्फ इंडक्टेंस का। ठीक है, तो मैं अलग अलग ले रहा हूं ताकि आप लोग भी गलती ना करो ये वाली।
तो बच्चों ये इंडक्टेंस आ गई। अब ऐसे ही कोई भी चीज होगी, कोई भी इंडक्टर होगा, उसकी इंडक्टेंस का फॉर्मूला मेरे को पता होगा। अब एनर्जी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, बस एनर्जी के लिए क्या करेंगे भाई, पहले तो आप लिखेंगे हाफ, वहां से हाफ उठाया, फिर एल, एल कितने, mu naught capital N square pi R square by small L, ये एल हो गया, इंटू क्या कर दोगे भाई, आई स्क्वायर। ठीक है जी, ये फॉर्मूला हो गया बच्चों किसका, ये फॉर्मूला हो गया एनर्जी का। और अगर फाइव मार्क्स में बोर्ड्स में ये क्वेश्चन आता है तो प्लीज ये, ये भी लिख के आना वहां पे, है ना। एक तो पहले लिख देना कि आपने थ्योरी में क्या समझा कि उसमें मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर होगी, बैटरी काम करेगा करंट को पुश करने के लिए, तो करंट को पुश करने के लिए जो बैटरी काम करेगा वो काम उसका किसमें स्टोर हो जाएगा, एनर्जी में स्टोर हो जाएगा। उस एनर्जी को हम मैग्नेटिक एनर्जी भी कह सकते हैं। और फिर आप लिख देना कि उसकी डेरिवेशन क्या है, ये डेरिवेशन है, ये सेकंड पॉइंट हो गया। फिर थर्ड पॉइंट में एक एग्जांपल कि यार सोलिनॉइड के अंदर अगर हम मैग्नेटिक एनर्जी निकालना चाहते हैं तो वो इतनी होगी। तो ये अगर आप लिख दोगे सारा कुछ तो बच्चों आपके मार्क्स कभी भी कट नहीं होंगे, आपको फुल मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये मैग्नेटिक एनर्जी का फंडा काफी इंपॉर्टेंट है दोनों के लिए, बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी। ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं आगे। Inductors in series and parallel. तो बच्चों जैसे हमने रेजिस्टेंस देखे थे सीरीज एंड पैरेलल में, कैपेसिटर्स देखे थे सीरीज एंड पैरेलल में, वैसे ही Inductors का भी सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है। देखो कैसे, सबसे पहले मैं आपको सीरीज कॉम्बिनेशन बताता हूं। सीरीज कॉम्बिनेशन का क्या मीनिंग है। तो अगर दो इंडक्टर हैं और दोनों Inductors का इंडक्टेंस है L1 L2, और इन दोनों को मैंने एक बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया, गॉट इट। दो Inductors हैं L1 L2, दोनों को एक बैटरी के साथ मैंने कनेक्ट कर दिया। अब अगर आपको इसका इक्विवेलेंट सर्किट बनाना है तो आप ये कह दो कि दोनों को हटाओ सर, एक लगा दो, उसको बोल दो एल इक्विवेलेंट और बैटरी वही की वही रखो। तो मैं ये एल इक्विवेलेंट L1 और L2 की टर्म्स में डिराइव करना चाहता हूं। ठीक है, तो इसका ये इक्विवेलेंट सर्किट है, नीचे वाला इक्विवेलेंट है, ऊपर वाला जनरल सर्किट है। अब बच्चों इसमें देखो क्या होगा, अगर इसमें आई करंट फ्लो कर रहा है तो इसमें भी आई करंट फ्लो करेगा, है कि नहीं, है ना। अब इस पहले वाले इंडक्टर के अक्रॉस, इस वाले इंडक्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो कितना होगा, L one D I by D T. और दूसरे वाले इंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, L two D I by D T.
है कि नहीं? ये जो अकेला इंडक्टर है बच्चे, इसके अक्रॉस कितना होगा जो अकेला नीचे इक्विवेलेंट में लगा हुआ है, बताओ जरा। L equivalent into D I by D T, है ना। अब यार इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है और इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, अगर मैं इन दोनों पोटेंशियल डिफरेंसेस को ऐड कर दूं तो वो किसके बराबर आएगा, V के बराबर आएगा, है ना। तो देखो मैं क्या लिखता हूं, V बराबर होगा L1 di by D T plus L2 di by D T। ये क्यों लिखा मैंने, क्योंकि इन दोनों के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंसेस होंगे जब मैं उनको ऐड कर दूंगा तो वो दोनों पोटेंशियल डिफरेंसेस जो बैटरी लगा हुआ है उसके इक्विवेलेंट आना चाहिए, ठीक है। सिमिलरली नीचे वाले सर्किट से मैं लिख सकता हूं L equivalent into D I by D T, ये भी V के बराबर होगा क्योंकि यहां तो सिर्फ एक ही इंडक्टर लगा हुआ है। V equivalent is equals to L equivalent D I by D T। ये हो गया बच्चों आपका पहला केस, मतलब पहली इक्वेशन, ये आपकी दूसरी इक्वेशन, ठीक है। अब दोनों इक्वेशन में ये V का फैक्टर कॉमन आ रहा है, तो क्या लिखोगे, L equivalent into D I by D T is equals to L one plus L two into D I by D T. D I by D T common ले लिया बेसिकली मैंने, ये कैंसिल हो गया दोनों तरफ से D I by D T and D I by D T. तो यहां से एल इक्विवेलेंट कितना आया, L one plus L two आया। This is the answer, ठीक है। एल इक्विवेलेंट कितना आया, L one plus L two. जरा बताओ, ये सीरीज में थे, सीरीज में Inductors किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं, रेजिस्टेंस की तरह या कैपेसिटर की तरह? सीरीज में जो Inductors का इंडक्टेंस है वो ऐड हो रहा है, तो ये किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं, रेजिस्टेंस की तरह या कैपेसिटर की तरह? तो बच्चों क्लियर, क्लियरली दिख रहा है कि ये दोनों किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं, ये दोनों बिहेव कर रहे हैं रेजिस्टेंसेस की तरह। दो रेजिस्टेंसेस को जब हम सीरीज में कनेक्ट करते थे तो उनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता था वो भी R1 plus R2 होता था। सिमिलरली दो Inductors को जब सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो जो इक्विवेलेंट इंडक्टेंस होता है वो L1 plus L2 होता है। तो अगर आपको याद नहीं आ रहा एग्जाम में तो बच्चों ये याद रखना कि रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है सीरीज पैरेलल का, पैरेलल का भी देखो वैसे ही आएगा, मैं डिराइव करवाता हूं, पैरेलल का भी वैसे ही आएगा, वो बिल्कुल इंडक्टर के इक्वल होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो। चलो अब मैं पैरेलल का करवाता हूं, डिराइव तो कर, कर, करना पड़ेगा ना, पूछा भी जा सकता है एग्जाम में हमसे। तो अब मैं दो Inductors पैरेलल में लगा देता हूं, ये L1 हो गया, ये L2 हो गया बच्चों, और ये हो गया क्या V, ठीक है। और इसके इक्विवेलेंट में सिर्फ एक इंडक्टर बना देता हूं, और उसको लिख देता हूं एल इक्विवेलेंट, जो इन दोनों का इक्विवेलेंट इंडक्टर इंडक्टेंस होगा, ठीक है जी। अब इन दोनों Inductors के अक्रॉस मैं पोटेंशियल डिफरेंस लिख लेता हूं। तो बच्चों अगर इधर से करंट आई गया, तो इधर गया मान लो आई टू, इधर गया I one, और इधर तो आई गया होगा, है ना। अच्छा, इस वाले में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, L two into D I two by D T. इस वाले में कितना होगा, L one into D I one by D T, है ना। इस वाले में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा बच्चों, L equivalent into D I by D T, ठीक है। अच्छा, अब आई किसके बराबर होता है भाई, आई बराबर होता है I one plus I two, ठीक है। मतलब जो करंट एक बैटरी से निकलता है वो I one plus I two के बराबर होता है, ठीक है। तो आई बराबर है I one I to के। तो पहले मैं आई को यहां से लिख लेता हूं। जैसे मैं यहां पे देखो क्या लिख सकता हूं, आई जो होगा वो होगा वी, देखो <clears throat> इस, इस इंडक्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना है, D I one by D T, है ना। तो मैं ये लिख सकता हूं यहां पे V बराबर है किसके, L equivalent into D I by D T, ये लिख सकता हूं। तो यहां से बच्चों D I by D T क्या आएगा, D I by D T आएगा V by L equivalent, है ना। अब आई किसके बराबर था, I one plus I two, मैं दोनों तरफ डिफरेंशिएशन कर देता हूं। तो यहां पे आएगा D I by D T, D I one by D T, D I two by D T, है ना। अब बच्चों अगर मैं सिर्फ ऊपर वाले इस इंडक्टर की बात करूंगा, सिर्फ इस इंडक्टर की, तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, L one, L one into D I one by D T, ये किसके बराबर होगा, ये वी के बराबर होगा, ठीक है। अब D I one by D T की वैल्यू हो जाएगी V by L one. कैसे, देखो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्या था, L one D I by D T, वो किसके बराबर होगा, बैटरी के पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर होगा, क्योंकि देखो ना ये दोनों पॉइंट्स और ये दोनों पॉइंट्स सेम पोटेंशियल पे तो हैं, ठीक है। तो यहां से D of I one by D T V by L one हो जाएगा। अच्छा, D I by D T पता है मेरे को, that is V by L equivalent, तो V by L equivalent is equals to V by L one plus, ये करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये आप यहां से कॉपी मार सकते हो। अगर D I one by D T V by L one आया है तो अगर मैं यहां पे आई टू कर दूंगा तो वो क्या आएगा, V by L two तो आएगा, है ना। तो यहां पे आ जाएगा V by L two, V से वी गया, ठीक है। तो यहां से आया one by L equivalent is equals to one by L one plus one by L two. This is the answer. ये पैरेलल का आंसर आया। किसका आंसर आया ये? पैरेलल। और बच्चों ये जो आंसर हमारा आ रहा है ये बिल्कुल सेम आ रहा है, किससे सेम आ रहा है ये? रेजिस्टेंस से।
ये बिल्कुल same as that of resistance आ रहा है। तो जो फॉर्मूले रेजिस्टेंस के लिए थे सीरीज और पैरेलल के, वही फॉर्मूले इंडक्टेंस के लिए भी होते हैं। तो आप इस तरीके से याद कर सकते हो। और बच्चों बोर्ड में ये डेरिवेशन आ सकती है, तो प्लीज इस डेरिवेशन को भी आपको याद रखना है। गॉट इट? समझ में आया? ठीक है, चलो तो बच्चों ये हुआ हमारा सीरीज पैरेलल। आज हमने सीरीज पैरेलल देखा और फिर हमने energy stored in inductor solenoid देखा, ये डेरिवेशन की, ठीक है, मैग्नेटिक एनर्जी का फंडा समझा। तो आज की क्लास में मेनली हमने क्या समझा है कि इंडक्टर जो एलिमेंट है उसके अंदर क्या-क्या हो सकता है। उसके अंदर एक तो एनर्जी स्टोर हो सकती है, और अगर वो सीरीज पैरेलल में कहीं हुआ तो हम उसको भी अब डील करना जानते हैं। ठीक है बच्चों, अब अगर आप ये सोचो, अगर इस इंडक्टर को हम बाकी के दो सर्किट एलिमेंट्स से कनेक्ट करें, फॉर एग्जांपल अगर मैं रेजिस्टेंस से कनेक्ट करता हूं इसको, तो क्या होगा? तो अगर एक इंडक्टर और एक रेजिस्टेंस को एक बैटरी के साथ लगा के उसकी सर्किट एनालिसिस मैं करता हूं, वो सर्किट एनालिसिस कहलाती है आर एल सर्किट एनालिसिस, मतलब resistance and inductance circuit analysis. Same analysis हमने की थी कैपेसिटर्स में, आरसी सर्किट्स। तो इसमें भी एक टॉपिक है बच्चों, that is called by R L circuits. और ये आर एल सर्किट्स काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये मैं आपको कल की क्लास में बताऊंगा। तो कल की क्लास में आपको जरूर आना है बच्चों आर एल सर्किट्स समझने के लिए। कल की मेरी पूरी क्लास आर एल सर्किट्स पे ही डेडिकेटेड रहेगी। तो बच्चों उससे पहले आपके लिए एक अनाउंसमेंट है। जितने भी बच्चे जेई के लिए अपीयर हो रहे हैं, जेई 2021 के लिए English medium, बच्चों उनके लिए मैंने ट्वेंटियथ जनवरी से क्रैश कोर्स चलाया है जिसमें मैं Physics पढ़ा रहा हूं। और इस क्रैश कोर्स में आपको 360 आवर्स की स्टडी, मतलब पूरा कोर्स आपको करवाया जाएगा। आपको एक क्वेश्चन बैंक हमारी तरफ से दिया जाएगा। टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे इस क्रैश कोर्स में। इस क्रैश कोर्स की टेस्ट सीरीज होंगी, 20 part and full, full time test. In test की डिस्कशंस भी होती हैं। लाइव इंटरेक्शन, मतलब ये जो क्लासेस रहती हैं बच्चों ये लाइव रहती हैं, मतलब जैसे अभी मैं आपसे बात नहीं कर पा रहा हूं, जितने बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, लेकिन इन वीआईपी कोर्सेज में मैं उनसे बात भी करता हूं पैरेलली, उनके नाम लेके उनके डाउट्स बताता हूं, ठीक है। फिर एग्जाम की न्यूज, स्ट्रेटेजी और समय-समय पे आपको मोटिवेट भी किया जाता है। तो सारी स्ट्रेटेजी भी हम लोग ही बनवाते हैं आपकी, आपको सारी एग्जाम रिलेटेड न्यूज भी हम लोग ही देते हैं। तो इस वीआईपी कोर्स को आपको जरूर ज्वाइन करना चाहिए अगर आप जेई 2021 का टारगेट लेके चल रहे हो दिमाग में, ठीक है। तो बच्चों एक पोल करवा रहा हूं, उस पोल में बताइए कितने बच्चे इस वीआईपी कोर्स को ज्वाइन करने के लिए इंटरेस्टेड हैं।
चलो तो बच्चों वक्त हो गया क्विज का, क्विज के लिए हो जाओ तैयार। So this is the first question of your quiz, करो जरा। ये काफी अच्छा सवाल है, ये जेई में भी आ सकता है, इनफैक्ट आया भी हुआ है कुछ इस, इसी के फॉर्मेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैंने आज की क्लास में फंडा कवर किया है, इसमें टाइम भी ज्यादा दिया है, 59 सेकंड्स दिए हैं, तो ढंग से करो जरा समझ के। बच्चों दोनों ही बहुत ही अच्छे सवाल हैं, ठीक है, दोनों को ध्यान से सुनो और बहुत कंसेप्ट आपके बिल्ड करेंगे ये, ठीक है। तो पहला सवाल देखो क्या है, आपको दो रिंग्स देख, दिख रही हैं, मैं आपको समझा देता हूं क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो दो रिंग्स हैं और ये प्योर रोल कर रही हैं। प्योर रोलिंग याद है? प्योर रोलिंग कौन से चैप्टर में पढ़ी थी आपने? रोटेशनल मोशन में पढ़ी थी आपने, याद है? ये रो, ये रिंग प्योर रोल कर रही है बच्चों। प्योर रोलिंग का मतलब होता है कि ये ट्रांसलेट भी कर रही है और घूम भी रही है, ठीक है। और प्योर रोलिंग में ये जो पॉइंट होता है, पॉइंट ओ, इसके अबाउट प्योर रोटेशन होती है, ठीक है। प्योर रोलिंग में, pure rolling about the point O, the body is in pure rotational motion.
तो यार ये क्वेश्चन जो है ना, इसमें देखो ये वाला पॉइंट की जरूरत होती है, ठीक है। तो अगर ये रिंग प्योर रोल कर रही है तो मैं आपको दो तरीके बताता हूं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के, एक तो इस पॉइंट को यूज करके, एक जनरल वे। तो प्योर रोलिंग को बच्चों you can always divide into two motions. First is pure translation and second is pure rotation. आप हमेशा किसी भी रोलिंग मोशन को दो अलग-अलग मोशंस में डिवाइड कर सकते हो, pure translation and pure rotation, ठीक है। तो बच्चों प्योर ट्रांसलेशन अगर कोई क्लोज लूप करेगा मैग्नेटिक फील्ड में तो उसके अंदर कोई ईएमएफ नहीं आएगी, ईएमएफ इस केस में जीरो हो जाएगी क्योंकि ये क्लोज्ड है। अगर ये आधी रिंग होती तो आ जाती ईएमएफ, क्लोज में कोई नहीं आएगी। प्योर रोटेशन में आएगी, और वो कितनी आएगी, तो मैं इस पूरी रिंग को हटा के विजुअलाइज कर लेता हूं, एक लेंथ, एक रॉड विजुअलाइज कर लेता हूं, और वो रॉड का लेंथ कितना हो जाएगा, टू आर, क्योंकि इसका डायमीटर कितना है, टू आर, ठीक है। अब यहां पे बच्चों हमें यह पूछा गया है, पहले मैं इस, इस केस का बताता हूं कि ये वाला जो पॉइंट है वो ओ है, तो ओ ए पॉइंट के अबाउट अगर ये पॉइंट मैं ओ मान लूं तो potential of A minus potential of C पूछा है हमसे, ठीक है, मतलब potential difference between A and C पूछा है, ठीक है। तो देखो जो पोटेंशियल ए का होगा सी का उसके उल्टा होगा, क्योंकि ये उधर की तरफ जा रही है और ये इधर की तरफ जा रही है। तो ए का पोटेंशियल अगर हमें निकालना है तो वी का फॉर्मूला होता है half into B omega L square, तो एल स्क्वायर में ये हो जाएगा टू आर स्क्वायर, तो B omega four R square by two, तो ये बन जाएगा two B omega R square. ये हो गया पोटेंशियल। अब जो दूसरी रिंग है जो इधर जा रही है उसका ये नेगेटिव में हो जाएगा, अगर ये पॉजिटिव है तो उसका नेगेटिव में हो जाएगा। अब दोनों को जब माइनस करोगे तो क्या आएगा भाई, दोनों को माइनस करोगे तो फोर का फैक्टर आ जाएगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, option B is the right option, ठीक है। तो प्योर ट्रांसलेशन में कोई ईएमएफ नहीं है, प्योर रोटेशन में ईएमएफ है, उसका formula half B, half B omega L square, ठीक है। चलो अब आता हूं इस पे, ये भी एक मैग्नेटिक एनर्जी पे बेस्ड क्वेश्चन है। बच्चों मैग्नेटिक एनर्जी कितनी स्टोर होती है maximum, half L I square. तो ये कह रहा है कि ये जो काइनेटिक एनर्जी, जो रॉड के पास काइनेटिक एनर्जी है उसको आई के साथ रिलेट करो। इसमें हमसे पूछा है find the value of maximum current. तो हम ये कहेंगे कि जो भी रॉड की काइनेटिक एनर्जी है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना स्टोर करवा सकती है एनर्जी इंडक्टर में, हाफ एल आई स्क्वायर। तो half M V naught square बराबर हो गया half L I square, half से हाफ गया, यहां से I max आ गया M V naught square by L का रूट। तो ये बनेगा M by L, V naught square का रूट तो वी नॉट हो जाएगा, तो ऑप्शन बी भी यहां पे सही हो जाएगा। तो दोनों क्विज के आंसर थे बी एंड बी।
ठीक है, तो बच्चों ये आप ये कह सकते हो कि ये जेई मेंस लेवल के सवाल हैं और काफी चांसेस होते हैं ऐसे सवाल आने के। ठीक है, चलो अब बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। नेक्स्ट क्लास में जरूर आना। नेक्स्ट क्लास में आपको मैं बताऊंगा आरएल सर्किट, और आरएल सर्किट काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके बोर्ड के लिए भी और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। टिल देन जिन्हें जितने भी लेक्चर्स मैंने अभी पढ़ा दिए हैं इन सबको रिवाइज करो, पढ़ते रहो, खुश रहो। Thank you.